हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाएंगे lachha parantha. इसके लिए हम एक पेड़ा लेंगे और उसको नॉर्मल रोटी से थोड़ा बड़ा लेंगे और इस तरह से इसे एक चपाती के रूप में बेल लेंगे। एक बड़ी सी चपाती बना लेंगे और उसके ऊपर हम अप्लाई कर देंगे देसी घी। इस तरह। ये बहुत आसान है बनाना, आप इसे आसानी से बना लेंगे। और इसके ऊपर डाल देंगे हम थोड़ी सी अजवाइन, सारे में फैला देंगे इस अजवाइन को इस तरह से। और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा Salt यानी नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। और फिर थोड़ा सा ऊपर कटा हुआ धनिया पत्ता इस तरह से देखिए। और अब हम इसको पिज़्ज़ा कटर से इस तरह कट लगा देंगे, यानी इसकी स्टेप्स बना देंगे हम इस तरह से सारी चपाती के ऊपर। इस तरह ये देखिए हमने छोटे-छोटे लाइनें सी खींच ली है, यानी ये स्ट्रिप्स बन गई हैं इसकी। और अब इसको हम फोल्ड कर देंगे इस तरह, बस इकट्ठा कर लेंगे हम इसे इस तरह सारी स्ट्रिप्स को। ये देखिए, और इसको थोड़ा सा इस तरह बड़ा कर देंगे और बस इस तरह इसको पेड़े के रूप में बना लेंगे। इस तरह इसे गोल गोल लपेट देंगे हम आसान से। और ये जो थोड़ा सा आटा इसका बच जाएगा इसको हम इस तरह से इसके नीचे कर देंगे। ये हमारा पेड़ा तैयार है। अब हम, मैंने दो पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको रेस्ट के लिए रख देंगे। मैंने इसे फ्रिज में रख दिया है पाँच मिनट के लिए। ये देखिए, अब मैंने फ्रिज में से इसे निकाला है तो इस तरह से ये सेट हो गए हैं। इसकी लेयर सेट करने के लिए हमें इसको रेस्ट देना ज़रूरी है। और अब हम इसको बेलेंगे। ये देखिए, ये मैंने पेड़ा लिया है, इसको बस थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया है हल्का सा, और इसको हल्के हल्के बेलना है। देखिए इस तरह से, देखिए इसके लेयर्स अभी भी दिखाई दे रहे हैं। बस हमें इसे हल्के हाथों से बेलना है, इस तरह घुमाते जाएं और ये हमारा परांठा तैयार है। इस तरह इसको पलट देंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा और बेल लेंगे हल्का सा। आप इसको ज़्यादा जोर से नहीं बेलेंगे, नहीं तो इसके लेयर्स दब जाएंगे और फिर वो खुल के नहीं आएंगे हमारी लेयर्स। ये देखिए, ये बस मैंने हल्के हल्के हाथों से इसे गोल गोल बेल लिया है। ये मैं दिखा देती हूँ। इसको इतना मोटा रखना है, ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे। परांठे को हल्का सा मोटा रखेंगे और अब हम इसे तवे के ऊपर डाल देंगे। तवे को हमने पहले ही गर्म कर लिया था। इस तरह हम इसे पलट देंगे जब ये एक तरफ से सिक जाएगा और इसके ऊपर हम घी लगा देंगे एक तरफ से। ये बहुत आसान है बनाना और खाने में भी बहुत मज़ेदार लगता है। ये देखिए, हमने घी लगा दिया। अब हम इसको पलट देंगे इस तरह से, थोड़ा हल्का हल्का नीचे से सेक लेंगे और इस तरह हम इसको पलट देंगे। ये देखें हमारा ये कितना अच्छी तरह से सिक गया है, बिल्कुल, क्योंकि हमने इसे अच्छी तरह से सेक लिया है। अब हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगा देंगे इस तरह।
आप ज़्यादा घी खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं घी इसमें। और बस अब हमें नीचे से जो हमने घी लगा के पलटा था उसको भी हम इस तरह से हल्का हल्का सेक लेंगे। आप घुमाते जाएं ताकि एक ही तरफ से ये ज़्यादा बेक ना हो जाए। ये देखिए अब ये हम दूसरी तरफ से भी इसको अच्छी तरह से सेक लेंगे। ये देखिए हमारा परांठा एकदम तैयार है। और ये देखिए इसके लच्छे अब भी जैसे उठाया खुल रहे हैं। ये देखिए इस तरह से इसके लच्छे ये खुल रहे हैं। ये देखिए सारे दिखा देती हूँ आपको। ये ऐसे बस अभी हम इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे तो एकदम से सारे इसके लच्छे खुल जाएंगे। अब हम इसे उतार लेंगे और थोड़ा सा इस तरह से इसको ऐसे प्रेस कर लेंगे परांठे को, तो ये एकदम से सॉफ्ट है। देखिए बस अब ये हमारा परांठा खाने के लिए एकदम रेडी है। आप इसे बनाएं, ये बहुत आसान है बनाना, और इंजॉय करें। और मैं दोबारा मिलूंगी नई रेसिपी के साथ। बाय।